नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 16 फरवरी गुरुवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान से आज से जल जन अभियान की शुरुआत की। वाटर हार्वेस्टिंग के साथ पेड़ लगाने और जल संरक्षण के लिए लोगों को प्रेरित करना इस मिशन का उद्देश्य है। मोदी ने आबू रोड सिरोही के ब्रह्म कुमारी संस्थान में वर्चुअल कार्यक्रम से इसकी शुरुआत की। उन्होंने कहा कि ये मिशन ऐसे समय में शुरू हो रहा है जब पानी कमी को लेकर दुनिया भारत को देख रही है। जल है तो कल है, इसके लिए हमें आज से ही सोचना है। मोदी ने कहा कि भारत की आध्यात्मिक संस्थाओं की जल अभियान में बड़ी भूमिका है। बीते दशकों में हमारे यहाँ एक नकारात्मक सोच बन गई थी कि हम जल संरक्षण और पर्यावरण जैसे विषयों को मुश्किल मानकर छोड़ देते थे। ये सोचते थे कि ये काम नहीं किया जा सकता। बीते आठ साल में ये मानसिकता बदली है। उन्होंने कहा कि भारत के ऋषियों ने हजारों सालों से प्रकृति से मिलने वाली चीजों के संरक्षण का संदेश दिया है। पूर्वी राजस्थान का कांग्रेस का गढ़ ढहाने के लिए बीजेपी अब जाटव बैरवा वोटों को रिझाने की रणनीति बना रही है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 25-26 फरवरी को भरतपुर का दौरा कर सकते हैं। इसे देखते हुए बीजेपी के पदाधिकारी दौरे की तैयारियों में जुट गए हैं। भरतपुर संभाग के प्रत्येक विधानसभा सीट पर करीब 15 से पचास हजार के बीच जाटव बैरवा मतदाता हैं। इस संख्या को देखते हुए बीजेपी जाटव वोटों को बसपा से अपनी ओर लाने की कोशिश कर रही है। बीजेपी जिलाध्यक्ष ऋषि बंसल ने बताया कि 25-26 फरवरी को गृह मंत्री अमित शाह के प्रस्तावित भरतपुर दौरे में संत रविदास के मंदिर जाकर पूजा करने का भी कार्यक्रम रखा गया है। आयकर विभाग की टीम ने गुरुवार सुबह उदयपुर और जयपुर के दो अलग अलग कारोबारी समूहों पर छापेमारी की है। गीतांजलि ग्रुप के तेईस ठिकानों पर सर्च कर रही है। इसके साथ ही जयपुर के ज्ञानचंद अग्रवाल के चार रजिस्टर्ड फर्म के बारह ठिकानों पर रेड पड़ी है। उदयपुर और एमपी में गीतांजलि समूह का माइनिंग का कारोबार है, जबकि उदयपुर में एक बड़ा हॉस्पिटल ग्रुप भी है। ज्ञानचंद अग्रवाल प्रॉपर्टी के कारोबार से जुड़े हैं। अभी जयपुर में नारायण विहार समेत कई कॉलोनियों से ये ग्रुप जुड़ा हुआ है। हॉस्पिटल में गुरुवार सुबह नौ बजे प्रसूता का 11 दिन का बच्चा चोरी होने का मामला सामने आया है। मां कमला देवी रो रो कर बार बार बेसुध हो रही है। पति, ननद और सास के भी आंसू नहीं रुक रहे। पीड़ित परिवार पुलिस और हॉस्पिटल प्रशासन से हाथ जोड़कर बार बार अपने लाडले को जल्द ढूंढने की गुहार लगा रहा है। एक अज्ञात महिला द्वारा बच्चे के परिवार को बहला फुसलाकर चुराने की बात सामने आ रही है। पीड़िता ने हाथीपोल थाने में शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस सीसीटीवी के आधार पर मामले की जांच में जुटी है। मां कमला का ये दूसरा बच्चा है, पहला लड़का सात साल का है। राजस्थान विधानसभा में 10 फरवरी को बजट पेश करने के बाद अब गहलोत सरकार बजट घोषणाओं के क्रियान्वयन में जुट गई है। इस सिलसिले में जहां मुख्य सचिव उषा शर्मा की ओर से तमाम विभागों के प्रमुख अधिकारियों को सर्कुलर जारी कर के निर्देश दिए गए हैं, तो वहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी बजट घोषणाओं के जल्द से जल्द क्रियान्वयन के लिए अपने विश्वस्त अधिकारियों को ही अब प्रमुख विभागों में लगाने में जुटे हुए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस बात का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि बजट घोषणा के एक दिन बाद ही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नौकरशाही में बड़ा फेरबदल किया था। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नौकरशाही में बड़ा फेरबदल करते हुए अब आईएएस अधिकारियों की सूची का इंतजार किया जा रहा है।
राजस्थान में गहलोत सरकार राज्य में लागू 133 अप्रासंगिक कानूनों को निरस्त करने जा रही है। इसके लिए बाकायदा इसी विधानसभा सत्र में विधेयक लाने की पूरी तैयारी भी है। दरअसल कैबिनेट मंत्री शांति धारीवाल ने आज विधानसभा सत्र में प्रश्नकाल के दौरान एक सवाल के जवाब में ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि अप्रासंगिक कानूनों को समाप्त करने के लिए सरकार इसी सत्र में विधेयक लेकर आएगी। इससे पहले उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ के सवाल के जवाब में धारीवाल ने कहा कि 5 सितंबर 2020 को मंत्रिमंडलीय उप समिति की बैठक में विशिष्ट शासन सचिव की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय एक अन्य समिति के गठन का निर्णय लिया गया। इसके बाद 21 दिसंबर 2020 को इस समिति का गठन हुआ। इस समिति पर कानूनी पेचीदगियों का अध्ययन कर अप्रासंगिक कानूनों के संबंध में अनुशंसा करना था। पाली जिले के सुमेरपुर से सरसों का तेल भरकर जयपुर जा रहा एक टैंकर गुरुवार सवेरे गेगल टोल नाके के पास अनियंत्रित होकर पलट गया। टैंकर के पलटते ही उसमें सवार चालक सुरक्षित निकल गया। आसपास के क्षेत्रवासियों को जैसे ही ये जानकारी मिली तो हाईवे पर तेल लेने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। राजमार्ग पर भीड़ एकत्रित होने की सूचना के बाद गेगल थाने से पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे और भीड़ को हटाकर राजमार्ग को सुचारू करवाया। चित्तौड़गढ़ में यूं कहा जा सकता है कि सर्दी का सीजन अब उतार की ओर है। दिन में अब तापमान बढ़ने लगा है और वो दिन दूर नहीं जब लोगों के पसीने छूटने लगेंगे। भले ही तापमान 35 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा हो, लेकिन सुबह और शाम अब भी ठिठुरन का दौर है। रात में लोग रजाई और कंबल को अब भी नहीं छोड़ पा रहे हैं। वहीं इस बदलते मौसम का असर लोगों के स्वास्थ्य पर भी देखने को मिल रहा है। सर्दी और जुकाम के रोगी बढ़ रहे हैं। राजस्थान सरकार और उससे जुड़ी संस्थाओं में सेवा दे चुके पेंशनर अब आउटडोर में बीस हजार के बजाय तीस हजार रुपए तक का इलाज करवा सकेंगे। ये आदेश एक अप्रैल से लागू होगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीते सप्ताह बजट भाषण में पेंशनर्स के आउटडोर में इलाज के लिए खर्च की सीमा बीस हजार से बढ़ाकर तीस हजार करने की घोषणा की थी। इसकी पालना में ही वित्त विभाग ने बुधवार को Rajasthan pensioners medical concession scheme में संशोधन किया है। राजस्थान के दूसरे सबसे बड़े जिले और सबसे बड़े संभाग जोधपुर में अब 21 फरवरी से अगले चार दिन तक आम जनता की जरूरत पानी और बिजली से जुड़ी बड़ी दिक्कत सामने आ सकती है, जहां शहर के कई इलाकों में 21 फरवरी से 24 फरवरी तक पीने का पानी, इंदिरा गांधी नहरबंदी और ग्रीष्मकाल के लिए जल भंडारण व पाइपलाइनों की सफाई व रखरखाव के चलते जलापूर्ति में कटौती रहेगी। इंदिरा गांधी नहर बंदी ग्रीष्मकाल के लिए जल भंडारण तथा फिल्टर प्लांट, पंप हाउस पाइपलाइनों के रखरखाव तथा सफाई कार्य के चलते इन चार दिनों तक शहर के कई इलाकों में जलापूर्ति बाधित रहने के साथ आमजन को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। रीट परीक्षा का आयोजन 25 फरवरी को किया जाना है। इस परीक्षा में भाग लेने वाले लाखों उम्मीदवारों को रीट एडमिट कार्ड 2023 का इंतजार है। रीट एडमिट कार्ड का इंतजार खत्म होने जा रहा है। खबरों की माने तो Rajasthan subordinate and ministerial service selection board REET 2023 exam का एडमिट कार्ड कल यानी 17 फरवरी 2023 को जारी करेगा। ये एडमिट कार्ड प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर पद के लिए होगा।
बालोतरा उपखंड में लूनी नदी में एक बार फिर घोड़ों की टाप और ऊंटों के करतब देखने को मिलेंगे। तिलवाड़ा गांव की लूनी नदी में आयोजित होने वाले मल्लीनाथ पशु मेले को लेकर प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। करीब 700 साल से चले आ रहे मेले में राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश सहित अन्य राज्यों से पशुपालक तिलवाड़ा के पशु मेले में पहुंचेंगे। सरहदी बाड़मेर जिले का प्रसिद्ध श्री मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा में 18 मार्च से 1 अप्रैल 2023 तक आयोजित किया जाएगा। इस राज्य स्तरीय पशु मेले की व्यापक तैयारियों और समुचित व्यवस्थाओं को लेकर प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। जिला कलेक्टर लोकबंधु यादव ने तिलवाड़ा पशु मेले में पशुओं की संभावित आवक और क्रय विक्रय, पेयजल, परिवहन सहित पशु चिकित्सा इंतजामों के विस्तार के साथ जानकारी ली। जयपुर के आराध्य ठाकुर गोविंद देव जी मंदिर में चल रहे 20 दिवसीय फागोत्सव के दूसरे दिन गुरुवार को मथुरा व ब्रज से आए कलाकारों ने रचना झांकी सजाई। आज की रचना झांकी में कारागृह में भगवान श्री कृष्ण जन्मोत्सव के दर्शन हुए। इस दौरान ख्यातनाम कलाकारों ने ठाकुर जी के समक्ष भजनों की प्रस्तुति दी। मंदिर प्रवक्ता मानस गोस्वामी ने बताया कि हर रोज अलग अलग रंग की गुलाल से वृंदावन और ब्रज से आए कलाकार रचना तैयार करते हैं। पाँच मार्च तक चलने वाले होली उत्सव के दौरान सजाई जाने वाली रचना झांकी में फूलों से बनी शुद्ध गुलाल से सूती कपड़े पर भगवान श्री कृष्ण की विभिन्न लीलाओं को दर्शाया जाएगा। नागौर से जोधपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर नागौर से नागड़ी तक किसानों से अवाप्त की गई भूमि का 10 करोड़ 19 लाख रुपए का मुआवजा आज भी नहीं दिया गया है। इसको लेकर खींवसर विधायक नारायण बेनीवाल की ओर से लगाए गए प्रश्न के जवाब में सरकार ने ये जानकारी दी है। राजस्थान में कांग्रेस सरकार की ओर से पेश किए गए बजट में कृषि व घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को बिजली यूनिट्स की छूट के चलते लाखों उपभोक्ताओं के बिजली बिल शून्य हो जाएंगे। हाल ही में घोषित राज्य सरकार के बजट में घरेलू उपभोक्ताओं को 100 यूनिट प्रति माह व किसानों को 2000 यूनिट प्रति माह फ्री कर दी गई है। जानकारों की माने तो अगर घोषणा धरातल पर उतरती है तो जिले के दो लाख चौवालीस हजार घरेलू और सतासठ हजार छह सौ सैंतालीस कृषि उपभोक्ताओं के बिजली के बिल शून्य हो जाएंगे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।